तो मेरा नाम है हरी किसोर और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल की सोट टेक टॉक पर दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने फोन से ही कैसे पता कर सकते हो कि आपके नजदीक में एटेले स्टोर है और कहां पर है दोस्तो तो पहले हमें एटेले स्टोर कई बार जाना परता है या एटेल का सीम है हमारे पास कोई प्रोब्लम हुआ तो तब भी हमको एटेले स्टोर जाना परता है जैसे कि हमारा सीम खो जाया तूट जाया चोड़ी हो जाया अगर हमको पुराना नंबर निकालबाना है तो एटेले स् और दोस्तो अगर आपका सीम दूसरे के नाम से आप अपने नाम से ट्रांसफर कराना चाहते हो तब भी आपको एटेल स्टोर जाना ही परेगा तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं यही बताने बला हूं कि आप अपने फोन से पहले चेक कर लेंगी एटेल स्टोर कहां पर है फिर आप जाएंगे तो आपको परसानी नहीं होगी आने था आप बीना जाने ही अगर जाएंगे एटेल स्टोर को खोजने के लिए तो आप पूछेंगे किसी से उसको भी पता नहीं होगा तो हो सकता है आपको परसानी हो तो दोस्तो एटेल का स्टोर अपने फोन से ही पत कर सकते हैं तो दोस्तोव एचल एप डाउनलोड करने के बद आपको अपने नंबर से लोग इन हो जाना है ऐडालेंगे उसके बाद यहीं प्लिखने को मिल जाएगा तो आपको दिखने को आपको एटेल स्टोर्ज पर क्लिक करना है मैंने क्लिक कर दिया तो दोस्तों देख सकते हैं यहां कौन-कौन मेरे नजदीक में मेरे 1.4 किलोमीटर के अंदर ही एक दिप्पु टेलीकॉम है उसके बाद 3.3 किलोमीटर के अंदर ही आसोख मोबाइल सेंटर है उसके बाद 3.7 किलोमीटर पर चंदन हेलो सेंटर है सारे जो मेरे नजदीक में एक टेल का स्टोर है वो सारा आ गया हुआ है तो दोस्तो अगर यह मुझे जानना है कि यह कहां पर है तो इसके तीर वाले निशान पर क्लिक कर देंगे और क्लिक कर देंगे तो देखिए यहां पर लिखा हुआ है कि कहां पर यह दुकान है हताओरी में दुकान है यह कितना दूर है और मैप के हिसाब से मैं जा भी सकता हूँ तो दोस्तो आपने देखा कि हमने कैसे पता कर लिया कि हमारे नियर में जो एटल का स्टोर है और कहां पर है अगर आपको एटल पेमेंट बैंक या किसी से भी दिक्कत है प्रोब्लम आ रहा है तो आप वहां जाके सॉलूसन आप पा सकते हैं तो दोस्तो हमें उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो को दोस्तों के साथ सेर करें दोस्तो आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यबाद जैहिंद बाइबाइ